जैसा कि हम सभी जानते हैं, सभी प्राणियों में सिर्फ मनुष्य ही एक ऐसा प्राणी है जो बोल सकता है, इसलिए उसे सर्वश्रेष्ठ माना जाता है। तो आज का हमारा जो टॉपिक है वो है मौखिक संचार, यानी कि ओरल कम्युनिकेशन। मौखिक संचार में केवल ध्वनि और इशारों पर ही संचार नहीं होता, यानी कि इसमें आवाज़ और इशारों पर बातें नहीं होती, बल्कि भाषा और शब्दों का इस्तेमाल भी किया जाता है। इसके साथ ही चेहरे के हाव भाव, इशारे आदि का प्रयोग भी इसमें होता है। यह एक ऐसी संचार प्रणाली है जिसमें हम एक या एक से अधिक लोगों से बात करके अपनी बातों और विचारों का संप्रेषण करते हैं, यानी कि एक या एक से अधिक लोगों से बात करके हम अपनी बात और विचारों को पहुंचाते हैं। इसमें telephone, video, radio, television, voice mail, internet आदि से भी संचार होता है। वॉइस संचार आवाज़ की गति, पिच, शब्दों के साफ उच्चारण और मॉड्यूलेशन से प्रभावित होता है। इसका उपयोग हम लोग समूह में टेलीफोन के माध्यम से भी करते हैं। इसमें आप अपने शब्दों से किसी भी व्यक्ति तक अपनी बात पहुँचा सकते हैं, इसलिए मौखिक संचार का हमारे जीवन में बहुत महत्व होता है। verbal communication के प्रकार की बात करें तो ये दो प्रकार के होते हैं। फर्स्ट है मौखिक या बोलने वाला संचार और सेकंड है लिखित संचार। मौखिक या बोलने वाला संचार जिसमें बातें करना शामिल होता है। इसको अगर हम लोग एग्जाम्पल से समझें तो आमने सामने की बातचीत करना, समूह चर्चा, घर पर परिवार के सदस्य के साथ बातें करना इसके अंतर्गत आता है। सेकंड इसका एग्जाम्पल है फ़ोन पर बातें करना। थर्ड इसका एग्जाम्पल है कक्षा शिक्षण, यानी कि क्लास टीचिंग के वक्त स्टूडेंट और टीचर के बीच जो कम्युनिकेशन होता है वह भी इसके एग्जाम्पल के अंतर्गत आता है। सेकंड है लिखित संचार। लिखित संचार जिसमें लिखित या टाइप किए गए शब्द शामिल होते हैं। इसे अगर हम लोग एग्जाम्पल से समझें तो इस पर पेपर पर लिखना, पत्र, नोट्स आदि इसके अंतर्गत आते हैं। सेकंड इसका एग्जाम्पल है एसएमएस। जब हम किसी व्यक्ति को अपनी बात पहुंचानी होती है तो हम लोग एसएमएस के माध्यम से उसे अपनी बात पहुंचाते हैं। थर्ड इसका एग्जाम्पल है समाचार, फोटो, वीडियो, संगीत, ईमेल आदि के जरिए अपनी संदेश को एक से दूसरे तक पहुंचाना। verbal communication के फ़ायदे की बात करें तो यह सरल और शीघ्र होता है और हम लोग जो भी बात कहना चाहते हैं वह तुरंत कह सकते हैं और शीघ्रता से जवाब प्राप्त कर सकते हैं। जब आप विचारों का आदान प्रदान करना चाहते हैं तो यह संचार का सबसे सरलतम स्वरूप होता है, यानी कि verbal communication अपनी बात करने का एक सबसे सरल रूप है। इसके नुकसान की बात करें तो इसका नुकसान सबसे बड़ा यह है कि यह शब्दों पर निर्भर करता है। कभी-कभी अर्थ समझने में भ्रम हो जाता है और यह समझना मुश्किल हो जाता है कि क्या सही शब्द का उपयोग नहीं किया गया था। उम्मीद है आप लोगों को हमारा आज का ये टॉपिक पसंद आया होगा। पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you.